साम के टाइम में एकदम कड़कड़ती भूख लगी हो और उसमें एकदम टेश्टी और क्रीश्पी मेथी का नास्ता खाने को मिल जाए तो बाती कुछ और है हलो दोस्तो मैं हूँ पुनम मेरी किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे मेथी का एकदम टेश्टी और क्रीश्पी वड़ा तो रेसिपी की सुरुआत करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक, सेर और सब्सक्राइ करना ना भूले तो बनाना सुरु करते है मेथी का वड़ा बावल में एक चौथाई कप गरम पानी डालेंगे दो टेबल स्पून तेल डालेंगे एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा आधी टीस्पून लिम्बू का फूल साइट्रिक ऐसिड आपके पास अगर यह न डाला और सोडा डाला इसके लिए इसमें यह बबल सो रहे है एक टीस्पून रॉफली कुटा हुआ काले मिर्च पाउडर एक टीस्पून सॉंफ एक टेबल स्पून तील एक टेबल स्पून चीनी इसे मिक्स करके साइट में रखेंगे मेथी के पत्तों को तीन बार कप है इसमें आदा कप बारिक कटा हुआ हरा धन्या डालेंगे एक पिंच बेकिंग सोडा डालेंगे एक टेबल स्पून तेल डालके इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तेल से इसे अच्छे से कोट कर देना है आदा कप गेहों का थोड़ा मोटा आटा लिया है जो बारिक रोटी का आठा आता है, वो नहीं लेना है, आप देख सकते हैं, इसे मैंने थोड़ा मोटा पीसा है, आपके पास अगर ये गेउं का मोटा पीसा हुआ आठा नहीं है, तो आप इसके बदले में सुझी ले सकते हैं, एक कप बेसन डालेंगे, आधी टेबल स्पून हरी मिर्च की पेष्ट, आधी टेबल स्पून अधरक की पेष्ट, दो टेबल स्पून मुग फले को मैंने मिक्सर ज 9, रोफली क्रस्ट किया हुआ मुग फली का पाउडर ढलेंगे, आप देख सकते है मैंने इसे एकडब मोटा पीसा है, एक टी स्पून नमक दालेंगे, या नमक आप तेल डालके अच्छे से मिक्स करना ही, एक चौथाई टीस्पून हींग, आधी टीस्पून अजवाईन इसे हाथ से थोड़ी क्रॉस करके डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर देते हैं, गरम पानी में पहले हमने जो मसाला मिक्स किया था, ये पानी अंदर डाल देंगे, इसमें एकद्ण थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे पहले हमने मसाला वाला पानी एक चोथाई कब बनाया था ये डाला बात में एक चौथाई कप पानी डाला और अभी मैंने तीन टेबल स्पुन पाने डाल के मिक्स किया है बेटर में एक चौथाई टीज़बून हल्दी पाउडर आधी टीज़बून लाल मिल्च पाउडर मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स कर देना है इस तरह से आप सारी तयारी पहले से क करके रख सकते हैं और जिस टाइम पर इसे सव करना है उसी टाइम पर भाजी को बेटर में अच्छे से मिक्स करना है और इसके बाद इसे फ्राई करके गर्मा गरम आप सव कर सकते हैं बेटर को मैंने 10 मिनिट के लिए रेष्ट दिया था अभी हम इसे एकदम अच्छे से बाजी को अच्छे से मिक्स करके हाथ से इस तरह से दो मिनिट के लिए फैट लेंगे एक ही डाइरेक्सर में इसे फैट ना है ताकि अंदर अच्छे से हवा भरे और पकोड़ा जो है वो एकदम क्रीस्पी और फुला फुला बने इसमें एक टेबल स्पून जितना पानी डाल ही तेल हमने गरम करने के लिए रग दिया है और यह गरम हो गया है पानी वाला हाथ करेंगे इस तरह से बेटर लेके तेल में छोटा-छोटा पकोड़ा रग देंगे पकोड़ा को लो टू मीडियम फ्लेंपे ही फ्राइ करेंगे ताकि यह अच्छे से क्रीस्पी बने थोड अगर पानी के चीटा डालेंगे तो टेल का टेंपरेचल जो है वो थोड़ा सा डाउन होगा और पकोड़ा एकदम अच्छे से क्रीस्पी बनेगा दिमी आज पर इसे फ्राइ करेंगे तेल में अगर पानी के चीटे आप डाल रहे हैं तो बहुत ही संबल के डालना है बहु अब युद्व फ्लैम करके इसा एकदम क्रीसपी हो जाए और लाइट ब्राउन हो जाए तब तक इसे फ्राइए कर लेते हैं यह लाइट गोल्डन ब्राउन हो गया है तो इससे निकाल लेते हैं इस तरह से मेथी का वड़ा बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और एकदम क क्रिस्पी इस तरह से हम बाकी का वड़ा भी बना लेते हैं एकदम टेस्टी और क्रिस्पी मेथी का वड़ा रेडी है मैंने इसे ग्रीन चेटनी और टोमेटो के चप के साथ सर्व किया है यह बहुत ही टेस्टी बना है आप इसे एक बार जरूर ट्राइ करें रेसिपी आपक